गुड इवनिंग एवरीवन। तो गाइज़ कैसे हैं आप लोग? एंड फाइनली मैं नए लेक्चर बनाने का स्टार्ट किया हूँ। गाइज़ मैं अपने इंट्रोडक्टरी लेक्चर में ऑलरेडी मैं बताया था कि मैं जो है टेंथ का बोर्ड प्रिपरेशन के लिए लेक्चर्स लाऊँगा। तो गाइज़ सॉरी मैं नहीं ला पाया क्योंकि कुछ टेक्निकल कारण के चलते मुझे थोड़ा टाइम लग गया। तो गाइज़ तो अब से रेगुलर वीडियो आएगी। एंड गाइज़ मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा गाइज़। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं, साइंस से स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है प्रकाश। ओके गाइज़, प्रकाश आज का हमारा टॉपिक है। गाइज़ ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट चैप्टर है, ध्यान से सुनिएगा क्योंकि ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट चैप्टर है। देखिए प्रकाश, इंग्लिश में इसको लाइट भी कहा जाता है। ओके, तो देखिए बेसिकली हम प्रकाश को समझते हैं। देखिए प्रकाश होता क्या है गाइस, आप लोग देखे होंगे कि जब हम लोग कोई अंधेरे कमरे में रहते हैं तो हमें कोई वस्तु दिखाई नहीं देता है, बट सडनली जब वहाँ पे प्रकाश आती है तो हमें वस्तुएँ दिखाई देने लगती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब सन का लाइट या किसी ऑब्जेक्ट का लाइट किसी वस्तु पर पड़ता है तो वस्तु में परावर्तन होने के परावर्तन वस्तु में लाइट का परावर्तन होता है और वो परावर्तन किरणें हमारी आँखें में आँखों में पड़ती है और जो परावर्तन लाइट हमारे आँखों में पड़ती है जिसके कारण हम वस्तुओं को देख पाते हैं। तो तो बेसिकली प्रकाश यही होता है कि जब किसी वस्तु पर सूर्य की प्रकाश पड़ती है तो प्रकाश के परावर्तन के पश्चात जब प्रकाश की किरणें हमारे आँखों में पड़ती है तो हम उस वस्तु को देख पाते हैं, जिससे हम किसी वस्तु को देख सक पाते हैं। ठीक है गाइस, तो हम इस टॉपिक में प्रकाश के परिवर्तन, अपवर्तन, अपवर्तन के नियम, परावर्तन के नियम, यही सब कुछ बेसिक चीज़ें पढ़ेंगे जो कि बहुत ही ज़रूरी है। तो आज का हमारा टॉपिक है प्रकाश का परावर्तन। ओके, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। देखिए गाइस ध्यान से समझिएगा। ठीक गाइस, ये सिर्फ रिवीजन लेक्चर्स है, आपको उतना डीप से हम नहीं पढ़ाएंगे क्योंकि अगर हमें दिसंबर तक पूरा सिलेबस ख़त्म करना है तो थॉरली हम लोग पढ़ेंगे कि ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग का सिलेबस कवर हो जाए और अच्छे से कवर हो जाएगा। ऐसा नहीं कि मैं कोई टॉपिक छोड़ूंगा, आप मेरे चैनल पर बस बने रहिएगा। तो देखिए मान लीजिए कोई एक सतह है, ठीक है गाइस, एंड ये पॉलिश किया हुआ है गाइस, ठीक है, और ये सूर्य की किरणें हैं।
देखिए, जब कोई लाइट किसी परावर्तक सतह से, मतलब ये यहाँ टकराएगी, ये परावर्तक सतह है, तो ये टकराने के पश्चात ये इधर मुड़ जाएगी। ठीक है इस देखिए इसको कहते हैं इंसिडेंट रे एंड इसको कहते हैं रिफ्लेक्टेड रे। देखिए गाइस, और ये इसको कहा जाता है नॉर्मल। ओके गाइस, नॉर्मल। ठीक है, ये एंगल होता है आई, ये एंगल होता है आर। देखिए इसके कुछ नियम होते हैं, वो आपको मैं लिखा दूँ। प्रकाश के सॉरी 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 परावर्तन के नियम। हम लोग प्रकाश के परावर्तन के पश्चात हम लोग जो है प्रकाश के अपवर्तन भी पढ़ेंगे। तो यहाँ पे कुछ नियम है। देखिए पहला नियम है कि एंगल आई और एंगल आर हमेशा बराबर होगा। ठीक है, जो इंसिडेंट रे के द्वारा जो एंगल बनेगा और रिफ्लेक्टेड एंगल, रिफ्लेक्टेड रे के द्वारा जो एंगल बनेगा वो हमेशा इक्वल होगा। एंड सेकेंड पॉइंट आपका आता है कि incident ray, reflected ray and normal always lies at same point. देखिए इसका इंसिडेंट रे का हिंदी हमको याद नहीं है, इसलिए हम इंग्लिश में लिख दिए हैं। ठीक है, तो देखिए बोल रहा है कि इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल हमेशा एक बिंदु पर पड़ती है। ओके, देखिए आप देख सकते हैं आस-, आसानी से एक ही बिंदु पर पड़ती है। तो हम आज इतना ही लेक्चर करते हैं गाइज, नेक्स्ट में मैं परावर्तन का भी लाऊंगा। तो गाइज हम लोग जल्दी जल्दी सिलेबस कवर करने का प्रयास करेंगे। आज का हमारा सिर्फ ये बेसिक लेक्चर था, तो चलिए बने रहिएगा। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच।